Question number two, exercise 3.3, find derivative using chain rule. कि हमारे पास इस क्वेश्चन में जो फंक्शंस गिवन है हमें उसे डेरिवेट करना है और वो भी यूजिंग chain rule. और हमारे पास chain rule का जो फार्मूला है dy by dx equals to dy by du multiply by du by dx है। ये चीज़ हमारे पास chain rule का फार्मूला है और chain rule तभी यूज़ होगा जब हमारे पास function as a composition of functions given हो, यानी हमारे पास ये जो function y equals to three minus five x square plus four x whole to the power four by three है, ये असल में दो तरह के फंक्शन से मिलकर बना है। तो अभी हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। सबसे पहले हमारे पास y equals to three minus five x square plus four x whole to the power four by three given है। इसको हम इक्वेशन वन का नाम देंगे और इधर हम लेट करेंगे जो इंटरनल फंक्शन है, यानी वो फंक्शन जो कि इस, इस ब्रैकेट के अंदर है उसे हम u late करेंगे। U equals to three minus five x square plus four x. फिर उसके बाद दस इक्वेशन वन बिकम्स, हमारे पास जो इक्वेशन वन होगा उसका भी शक्ल चेंज होगा। इक्वेशन वन में हमारे पास y equals to bracket three minus five x square plus four x, इन तीनों की जगह हम u लिखेंगे क्योंकि हमने इन तीनों को u के बराबर लेट किया हुआ है। तो इधर u आएगा to the power four by three. इसको हम इक्वेशन नंबर टू का नाम देंगे और इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री का। और अभी हमें इस इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री को डिफ्रेंशिएट करना है। तो सबसे पहले हम इक्वेशन नंबर टू को करेंगे। तो differentiate equation number two with respect to, हमारे पास इक्वेशन टू में जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो x है, तो उसी के विद रिस्पेक्ट टू होगा। तो हमारे पास d by d x आ जाएगा u के साथ और d by d x आ जाएगा थ्री के साथ, फिर माइनस फाइव और फिर से d by d x आ जाएगा एक्स स्क्वायर के साथ plus four d by d x of x. तो d u by d x equals to d by d x of three, चूँकि थ्री हमारे पास कांस्टेंट है तो किसी भी कांस्टेंट का derivative हमारे पास आ जाएगा zero minus five into d by d x of x square हमारे पास आ जाएगा two into x to the power one और plus four d by d x of x आ जाएगा वन।
क्योंकि हमारे पास अगर d by d x of कोई कांस्टेंट हो c जैसे, तो इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, और अगर d by d x of कोई x हो तो इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा वन, और अगर d by d x of x to the power something हो, x to the power n, तो n हमारे पास सबसे पहले आ जाएगा और x का पावर एक दाना कम होगा, और ये फार्मूला इधर इस्तेमाल हुआ है। तो इधर x का पावर टू है तो सबसे पहले हम टू को लिखेंगे, फिर x को, फिर x का पावर टू में से एक माइनस होगा तो टू माइनस वन आ जाएगा वन। तो d u by d x equals to, यहाँ पर हम इन दोनों में से, यहाँ पर टू है यहाँ पर फोर, तो हम टू को कॉमन ले सकते हैं, तो टू हमारे पास आ जाएगा कॉमन, और बाकी जो हमारे पास बच जाएगा सबसे पहले हम इसके बाकी मांदे को लिखेंगे, तो इधर से बच जाएगा टू, फिर माइनस इधर से फाइव और एक्स, तो ये चीज़। और उसके बाद हम अभी Differentiate करेंगे, differentiate equation number three with respect to, तो इक्वेशन नंबर थ्री हमारे पास y equals to u to the power four by three है, तो इधर इंडिपेंडेंट वेरिएबल u है तो ये विद रिस्पेक्ट टू u होगा, यानी d by d u of y equals to d by d u of u to the power four by three जो के बराबर होगा। तो d by d u of u to the power four by three, इस पर भी यही फार्मूला अप्लाई होगा। तो सबसे पहले फोर बाई थ्री को लिखेंगे, फिर u to the power four by three minus one होगा, बराबर है four by three u to the power, यहाँ पर इस वन के नीचे वन है तो हम अगर थ्री और वन का एलसीएम ले लें तो हमारे पास आ जाएगा थ्री। अगर थ्री को हम इसके डिनोमिनेटर थ्री के साथ डिवाइड करें तो इसका आंसर आ जाएगा वन, वन इंटू फोर हमारे पास होगा फोर, फिर माइनस थ्री को अगर हम इस वन पर डिवाइड करें तो आंसर आ जाएगा थ्री, और थ्री को ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री। तो d y by d u हमारे पास बराबर आ जाएगा four by three u to the power four minus three हमारे पास आ जाएगा वन, तो वन बाई थ्री ये चीज़। और अभी हम chain rule इस्तेमाल करेंगे। Now using chain rule, तो हमारे पास chain rule का फार्मूला है d y by d x equals to d y by d u multiply by d u by d x. तो अभी हम इधर वैल्यूज पुट करेंगे। Dy by d u का आंसर हमारे पास यहाँ पर मौजूद है four by three u to the power one by three, और उसके बाद d u by d x, तो d u by d x का आंसर ये रहा हमारे पास into two bracket two minus five x.
ये टू आकर इस फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा तो टू फोर ज़ एट डिवाइडेड बाई थ्री और अभी हम u की जगह u की वैल्यू को पुट करेंगे जो कि हमने लेट किया हुआ था, u equals to three minus five x square plus four x, तो u की जगह आ जाएगा three minus five x square plus four x whole to the power one by three into two minus five x हमारे पास बच जाएगा। और यही हमारे पास dy by d x है, यानी इस फंक्शन y का differentiation with respect to x, और इसे हमें फाइंड आउट करना था और ये हम फाइंड आउट कर चुके हैं बाय chain rule, तो यही हमारे पास आंसर होगा। Question number two part two, जिसमें हमारे पास एक function y equals to square root of x cube minus five x square plus eight x minus nine given है और हमें इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स और वो भी यूजिंग chain rule. तो सोल्यूशन, हमारे पास जो फंक्शन गिवन है y equals to square root of x cube minus five by two x square plus eight x minus nine, इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम देंगे। फिर इधर हम लेट करेंगे जो इंटरनल फंक्शन है उसको u के बराबर, और इधर हमारे पास इंटरनल फंक्शन इस अंडर रूट के नीचे जो भी टर्म है वही u के बराबर लेट होगा। तो x cube minus five by two x square plus eight x minus nine, और इसको हम इक्वेशन नंबर टू का नाम देंगे। और हमारे पास इक्वेशन वन चेंज होगा, thus इक्वेशन वन बिकम्स, हमारे पास इक्वेशन वन था y equals to square root of ये सभी टर्म, और इन सभी की जगह u आ जाएगा क्योंकि हमने इन सभी को u के बराबर लेट किया हुआ है, और ये हमारे पास इक्वेशन नंबर थ्री होगा। अभी हम इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सबसे पहले differentiate equation number two with respect to, हमारे पास जो इक्वेशन नंबर टू में इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो है x, तो हम विद रिस्पेक्ट टू x करेंगे। तो d by d x of left hand side पर u equals to d by d x of x cube minus five by two d by d x of x square plus eight d by d x of x फिर minus d by d x of nine.
Du by dx equals to d by dx of x cube, तो इस पर हमारे पास PowerRule अप्लाई होगा, यानी d by dx of x to the power n अगर हो तो इसको हम लिख सकते हैं n x to the power n minus one. तो इधर n की जगह हमारे पास थ्री है तो हम n की जगह थ्री पुट करेंगे, तो three x to the power three minus one हमारे पास आ जाएगा टू, फिर minus five by two. D by d x of x square पर भी यही फार्मूला अप्लाई होगा, तो into two x to the power two minus one हमारे पास आ जाएगा वन, फिर plus eight d by d x of x आ जाएगा one minus d by d x of constant जो कि नाइन है हमारे पास आ जाएगा zero equals to three x square minus यहाँ पर टू और टू कैंसिल तो five x plus eight into one हमारे पास आ जाएगा एट। तो ये चीज़ हमारे पास d u by d x का आंसर है। और अभी हम इक्वेशन नंबर थ्री को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो differentiate equation number three with respect to equation number three में इंडिपेंडेंट वेरिएबल u है तो ये विद रिस्पेक्ट टू u होगा, तो d by d u of y equals to d by d u of square root of u। तो इस फंक्शन को हम इस PowerRule के ज़रिए भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, लेकिन इधर हमारे पास एक शॉर्टकट फार्मूला है कि अगर d by d x of square root of x हो तो इसको हम shortly one over two square root of x लिख सकते हैं। तो इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा one divided by two square root of u, और ये हमारे पास d y by d u का आंसर है। तो अभी हम chain rule इस्तेमाल करते हैं। Now using chain rule, हमारे पास chain rule में dy by d x बराबर है d y by d u multiply by d u by d x equals to d y by d u का आंसर हमारे पास मालूम है जो कि one divided by two square root of u है, multiply by d u by d x का आंसर हमारे पास इधर गिवन है three x square minus five x plus eight, और अगर हम इस ब्रैकेट को इस वन से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आ जाएगा three x square minus five x plus eight divided by two square root of, और इधर हम u की जगह फिर से u की कीमत को पुट करेंगे जो कि हमने लेट किया हुआ था। तो u की कीमत हमारे पास x cube minus five by two x square फिर प्लस एट एक्स फिर माइनस नाइन था।
U बराबर है x cube minus five by two x square plus eight x minus nine और यही हमारे पास dy by d x है, यानी इस फंक्शन y का differentiation with respect to x, और यही हमारे पास आंसर होगा। Question number two part three, जिसमें हमारे पास एक function y equals to x square plus two x minus three whole to the power seven by two given है और हमें इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना है with respect to x by using chain rule. तो हमारे पास chain rule का formula d y by d x equals to d y by d u multiply by d u by d x है। तो इधर हमारे पास जो function y equals to x square plus two x minus three whole to the power seven by two given है, इसको हम इक्वेशन नंबर नंबर वन का नाम देंगे और फिर हम लेट करेंगे। लेट जो इंटरनल फंक्शन है उसको हम u के बराबर लेट करेंगे और इंटरनल फंक्शन हमारे पास x square plus two x minus three होगा, ये चीज़, और इसको हम इक्वेशन नंबर टू का नाम देंगे। और उसके बाद हमारे पास इक्वेशन वन का शक्ल जो कि ये चीज़ था वो चेंज होगा। ब्रैकेट में जो x square plus two x minus three था उसको हमने u के बराबर लेट किया हुआ है, तो उसकी जगह जगह u whole to the power seven by two, इसको हम इक्वेशन नंबर थ्री का नाम देंगे। और अभी हम इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो सबसे पहले differentiate equation number two with respect to, हमारे पास इक्वेशन नंबर टू में इंडिपेंडेंट वेरिएबल x है तो ये विद रिस्पेक्ट टू x होगा। तो हमारे पास d by d x of u equals to d by d x of x square, फिर plus two d by d x of x, फिर minus d by d x of three. और इधर हमारे पास जो फार्मूला यूज़ होगा वो ये है कि d by d x of x to the power n बराबर होगा n x to the power n minus one, power rule जिसे हम कहते हैं। तो ये फार्मूला इसके ऊपर इस्तेमाल होगा और d by d x of x हमारे पास आ जाएगा वन और d by d x of कोई कांस्टेंट आ जाएगा ज़ीरो। तो equals to d by d x of x square, तो टू को पहले लिखेंगे, फिर एक्स का पावर एक दाना कम करेंगे तो वन आ जाएगा, plus two d by d x of x आ जाएगा one minus d by d x of three आ जाएगा ज़ीरो। तो अभी हम इन दोनों में से टू को कॉमन ले सकते हैं, तो इधर से एक्स आ जाएगा प्लस इधर से टू हमारे पास कॉमन निकल चुका है तो बाकी बचेगा वन और इस ज़ीरो को हम लिखेंगे नहीं, तो ये हमारे पास d u by d x का आंसर है। और अभी हम Differetiate करेंगे इक्वेशन नंबर थ्री को विद रिस्पेक्ट टू you, क्योंकि इक्वेशन नंबर थ्री में इंडिपेंडेंट वेरिएबल u है। तो हमारे पास d by d u of y equals to d by d u of u to the power seven by two. तो इसके ऊपर फिर से यही PowerRule अप्लाई होगा। तो उसके लिए हमारे पास सबसे पहले आ जाएगा एन, एन यानी जो कि पावर था, तो पावर हमारे पास सेवन बाई टू, फिर u to the power seven by two में से हमारे पास वन माइनस होगा। तो seven by two minus one को हम रफ वर्क में सोल्व करेंगे। Seven by two minus one, one के नीचे वन है, तो हम अगर इस टू और वन का एलसीएम ले लें तो हमारे पास आ जाएगा टू। टू को हम अगर टू पर डिवाइड करें आंसर आ जाएगा वन, वन इंटू सेवन हमारे पास होगा सेवन, माइनस टू को अगर हम वन पर डिवाइड करें तो आंसर आ जाएगा टू, और टू इंटू वन हमारे पास होगा टू, तो सेवन माइनस टू हमारे पास आ जाएगा seven by two u to the power five by two. तो हमारे पास d y by d u का answer seven by two u to the power five by two है। और अभी हम chain rule इस्तेमाल करेंगे। Now using chain rule, तो chain rule में हमारे पास d y by d x बराबर है d y by d u multiply by d u by d x. तो अभी हम वैल्यूज़ पुट करेंगे। D y by d u का आंसर हमारे पास ये चीज़ है seven by two u to the power five by two multiply by d u by d x. D u by d x का आंसर हमारे पास two times x plus one है। यहाँ पर टू ऊपर और टू नीचे हमारे पास ये दोनों कैंसिल हो सकते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा सेवन, और इधर u की जगह हम u की कीमत को पुट करेंगे जो कि हमने लेट किया हुआ था x square plus two x minus three. U की जगह हमारे पास आ जाएगा x square plus two x minus three whole to the power five by two into x plus one, और यही हमारे पास आंसर होगा। और u की वैल्यू हमारे पास x square plus two x minus three था। तो ये चीज़ हमारे पास dy by d x है जो कि इस गिवन फंक्शन का differentiation with respect to x है using chain rule. Question number two part four, जिसमें हमारे पास function y equals to x plus two divided by x plus three whole to the power three by two given है और हमें इस फंक्शन को Differetiate करना है with respect to x using chain rule. तो solution, अगर हम इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम दें और इसके बाद हम लेट करेंगे इस इंटरनल फंक्शन को u के बराबर u equals to x plus two divided by x plus three, इसको इक्वेशन नंबर टू का नाम देंगे और हमारे पास इक्वेशन वन की शक्ल चेंज होगी तो y इक्वल्स टू यहाँ पर जो x plus two divide by x plus three था इसकी जगह हम लिखेंगे u to the power three by two और ये हमारे पास इक्वेशन नंबर थ्री होगा। और अभी हम इक्वेशन नंबर टू और थ्री को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो सबसे पहले differentiate equation number two with respect to x, तो d by d x of u equals to d by d x of x plus two divided by x plus three. और इधर हमारे पास इसके बाद यूज़ होगा QuotIENT RULE। तो हमारे पास QuotIENT RULE का फार्मूला ये है कि अगर d by d x of दो फंक्शन आ जाए f डिवाइडेड बाई g और दोनों फंक्शन डिवाइड की शक्ल में हो तो उसका differentiation हमारे पास आ जाएगा, यहाँ पर हमारे पास g, फिर d by d x of f, फिर माइनस उसके बाद f वैसे ही, फिर d by d x of g और उसके बाद डिवाइडेड बाई नीचे हमारे पास जी स्क्वायर आ जाएगा। तो f की जगह हमारे पास ये x प्लस टू है और g की जगह x प्लस थ्री है। तो हमारे पास d u by d x बराबर है, सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा g, तो g हमारे पास ये नीचे वाला फंक्शन है x प्लस थ्री वैसे ही, फिर उसके बाद d by d x, d by d x of जो f फंक्शन है वो ऊपर वाला फंक्शन है तो x प्लस टू, फिर उसके बाद माइनस का साइन, फिर से f तो x प्लस टू, फिर d by d x of g, g की वैल्यू हमारे पास x प्लस थ्री है और नीचे हमारे पास जी स्क्वायर है तो g हमारे पास ये x प्लस थ्री है तो x plus three whole square equals to यहाँ पर x प्लस थ्री वैसे ही, d by d x of x हमारे पास आ जाएगा वन और d by d x of two हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, तो वन प्लस ज़ीरो उसको हम लिखेंगे नहीं। यहाँ पर हमारे पास d बाई डी एक्स दोनों के साथ लिखा जाएगा, ऐसे कि d by d x of x plus d by d x of two, तो d by d x of x का आंसर आ जाएगा one plus d by d x of two का आंसर आ जाएगा ज़ीरो, क्योंकि ये चीज़ हमारे पास कॉन्स्टेंट है, वन प्लस ज़ीरो का आंसर आ जाएगा वन, फिर minus x plus two d by d x of x आ जाएगा वन और d by d x of three आ जाएगा ज़ीरो।
X plus three whole square equals to, अभी हम वन को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, one into x x, one into three plus three, यहाँ पर वन इंटू एक्स हमारे पास आ जाएगा एक्स, वन इंटू टू हमारे पास आ जाएगा टू, और इस माइनस साइन को हम भी दोनों के साइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो minus into plus minus, minus into plus minus, divided by x plus three whole square equals to, यहाँ पर एक्स और एक्स हमारे पास कैंसिल क्योंकि एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव में है, और थ्री माइनस टू का आंसर आ जाएगा one divided by x plus three whole square. ये चीज़ हमारे पास d u by d x का आंसर है। अभी हम इक्वेशन नंबर थ्री को Differetiate करेंगे, तो differentiate equation number three with respect to u. Equation number three में जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है वो u है, तो ये Differetiate होगा विद रिस्पेक्ट टू u। तो d by d u of y equals to d by d u of u to the power three by two, और इधर हमारे पास जो फार्मूला यूज़ होगा वो ये होगा कि d by d x of x to the power n अगर गिवन हो तो n पहले लिखा जाएगा और x का पावर एक दाना कम होगा, तो ये PowerRule इधर भी अप्लाई होगा। तो सबसे पहले हम पावर को लिखेंगे थ्री बाई टू क्योंकि इधर n था, और u to the power जो n है यानी थ्री बाई टू उसमें से एक माइनस होगा। इसको हम रफ वर्क में सॉल्व करेंगे, three by two minus one, one के नीचे वन है, तो हम अगर टू और वन का एलसीएम ले लें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा टू, टू को अगर टू पर डिवाइड करें तो आंसर आ जाएगा वन, वन इंटू थ्री हमारे पास थ्री, माइनस टू को अगर वन पर डिवाइड करें तो आंसर आ जाएगा टू, टू को अगर वन से मल्टीप्लाई करें तो टू, तो थ्री माइनस टू हमारे पास वन बाई टू आ जाएगा, u to the power one by two, और यही हमारे पास d y by d u की वैल्यू है। और अभी हम chain rule इस्तेमाल करेंगे। Now using chain rule, तो chain rule हमारे पास d y by d x equals to d y by d u multiply by d u by d x है। तो सबसे पहले d y by d u, d y by d u की वैल्यू ये है three by two u to the power one by two, three by two u to the power one by two multiply by, और d u by d x की वैल्यू हमारे पास, d u by d x की वैल्यू हमारे पास one by x plus three का होल स्क्वायर, तो one over x plus three whole square, three by two. अभी हम u की जगह u की वैल्यू को पुट करेंगे जो कि x plus two divided by x plus three था, और ये बात हमने क्वेश्चन के सबसे पहले स्टेप में लेट किया हुआ था, u की value x plus two divide by x plus three. तो हम इस u की जगह फिर से इसी वैल्यू को पुट करेंगे जो कि हमने पुट किया है, थ्री बाई टू। अभी हम इस वन बाई टू को दोनों के ऊपर अलग अलग लिखेंगे, तो x plus two whole to the power one by two divided by x plus three whole to the power one by two multiply by one divided by x plus three whole square. और अभी चूँकि इन दोनों के बेसिस सेम हैं तो हम इन दोनों के पावर्स को आपस में एड अप कर सकते हैं। तो ऊपर हमारे पास थ्री इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई होगा और इस वन के साथ, तो हमारे पास आ जाएगा three x plus two whole to the power one by two divided by नीचे हमारे पास टू आ जाएगा और ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होकर इनके पावर्स ऐड होंगे, तो x plus three whole to the power one by two plus two. और हम one by two plus two को रफ वर्क में सॉल्व करेंगे। One by two plus two, two के नीचे वन है, टू और वन का एलसीएम हमारे पास आ जाएगा टू, टू को अगर टू पर डिवाइड करें आंसर आ जाएगा वन, वन इंटू वन होगा वन प्लस टू को अगर वन पर डिवाइड करें तो आंसर आ जाएगा टू, टू इंटू टू होगा फोर, तो वन प्लस फोर हमारे पास आ जाएगा five. Three into x plus two whole to the power one by two divided by two into x plus three whole to the power five by two. यही हमारे पास आंसर है dy by d x का, जो कि हमने फाइंड आउट किया है यूजिंग chain rule. या फिर इसको हम ऐसे भी एक स्टेप में लिख सकते हैं थ्री, यहाँ पर x plus two whole to the power one by two है तो हम इस वन बाई टू की जगह स्क्वायर रूट भी लिख सकते हैं, square root of x plus two divided by two times x plus three whole to the power five by two, और यही हमारे पास आंसर है।